हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. आइए आज हम डिस्कस करेंगे फ्यू मिनट सीरीज़ के अंदर FLAG CODE OF INDIA को। जैसा कि आप जानते हैं आज स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है, सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे मनाया जा रहा है, तो उसके लिए आप सब लोगों को बधाई और इंडिपेंडेंस डे की आपको शुभकामनाएँ। साथ ही साथ आपको आज के सेशन में थोड़ा सा FLAG CODE या फ्लैग के बारे में बताएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि अदरवाइज़ भी there is a campaign that is talking about हर घर तिरंगा, जो काफ़ी समय से गवर्नमेंट uh, उसको प्रमोट भी कर रही है और थर्टीन से फिफ्टीन अगस्त तक तो स्पेशली उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कहा गया है। तो ये जो पैट्रियाटिक फर्वर है, नेशनलिज्म का फर्वर है, इसको ध्यान में रखते हुए हम भी थोड़ा आपको FLAG CODE के बारे में बताते हैं और उसके लीगल और जुडिशियल प्रेसिडेंट्स भी आपके साथ डिस्कस करेंगे कि जो भी आप फ्लैग को रिप्रेजेंट करते हो तो एक ऑनर, एक डिग्निटी, कई लोगों की ज़िंदगी भर की मेहनत और कई लोगों की जान इस फ्लैग के लिए गई है। इसलिए हमें रिस्पेक्ट शो करना चाहिए सिंबॉलिज्म को भी। हम कहेंगे कि ये तब सब सब सिंबॉलिज्म है, सब कहने की बातें हैं, लेकिन आप इसके पीछे छिपे हुए लेटेंट ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं कि आप सिंबल्स बनाते क्यों हैं, क्योंकि सिंबल्स लोगों को जोड़ते हैं, लोगों को एक दूसरे के साथ आइडेंटिफाई करने में मदद करते हैं, एक कॉमन बैकग्राउंड प्रोवाइड करते हैं जिससे आप लोगों के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। और ख़ासकर भारत जैसे देश में जहाँ इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है, इतनी ज़्यादा विविधता है कि हमें एक सिंबल की ज़रूरत है और वो सिंबल NATIONAL FLAG है। तो इसको रिस्पेक्ट देना ये आपका फंडामेंटल ड्यूटी भी है, जो मैं आगे डिस्कस करूँगा, और as a national, as a citizen आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी। इसी को हम आज डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि हमारा करंट अफेयर्स का जो कोर्स है यूपीएससी 2023 के लिए वो चल रहा है, जिसमें daily video lectures six days a week, comprehensive prelims और मेंस के हिसाब से जो एनालिसिस आपको मिलता है, सब्जेक्ट वाइज और सब टॉपिक वाइज आपको डिमार्केशन मिलती है, का क्लासिफिकेशन मिलती है वहाँ पे। डेली और मंथली कंपाइलेशंस के साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी डिस्कस होते हैं। अगर आप स्लीपी के पहले ऑफलाइन बैच के साथ जुड़ना चाहते हैं तो अभी भी आपके पास वक्त है। अगर आपने हमारे डेमो लेक्चर्स जो अपलोड होते जा रहे हैं, फिफ्टींथ अगस्त तक अपलोड होंगे, उनको देखा है तो आप समझ चुके होंगे कि काफ़ी इन डेप्थ और हाई क्वालिटी टीचिंग वहाँ पे कराई जाती है, जिसके लिए आप ऑफलाइन बैच को एनरोल कर सकते हो। यदि आप किसी कारणवश ऑफलाइन नहीं आ सकते, if you can not attend the offline classes, you can also take the online live classes schedule which will be the similar to the on offline. चलिए, न्यूज़ तो ये है कि हर घर तिरंगा कैंपेन ये सरकार की तरफ से और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ख़ास तौर पे इसे काफ़ी हद तक प्रमोट कर रहा है। और इसीलिए हमें झंडे के बारे में, राष्ट्रीय ध्वज के बारे में, फ्लैग के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। और ये आ, सिर्फ यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए नहीं, किसी भी एक कॉमन सिटीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशनल या संवैधानिक नज़रिए से देखें तो आर्टिकल 51 ए, हमारा जो पार्ट 4 ए है संविधान का, वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ की बात करता है। उसमें 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ लिस्टेड है और सबसे पहली फंडामेंटल ड्यूटी यही है कि भारतीय नागरिकों को, Indian citizens should abide by the constitution, respect its ideals and institutions, the national flag and national anthem. अगर हम अपने नेशनल फ्लैग की अडॉप्शन की बात करें तो उसका डे है 22 जुलाई 1947, जब कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली ने हमारे तिरंगे और अशोक चक्र के कॉम्बिनेशन को अपना नेशनल फ्लैग चुना था। और राष्ट्रीय ध्वज की वजह का जो ये सिंबल है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारी लाइफ एंड टाइम्स में है। इवन अगर आप कहें कि if you want to you know hoist the national flag और unfurl the national flag, it is part of your freedom of speech and expression. तो आपका अधिकार भी है जी, आप अपनी राष्ट्रीयता जो है वो आर्टिकल 19(1A के तहत दिखा सकते हैं। फ्लैग कोड क्या है? देखिए, before this flag code came to picture in 26 January 2002, there were lots of laws and notifications, orders, guidelines of the government that were there, and there were a lot of previously held conventions, practices, traditions जो ये बताती थी कि नेशनल फ्लैग को नेशनल फ्लैग को अनफर्ल करने के लिए, उसको इस्तेमाल करने के लिए और उसके स्ट्रक्चरल डायमेंशंस किस तरीके के होने चाहिए। उसमें से आपका emblems and names prevention of improper use act हुआ करता था, prevention of insult to national honour act 1971 ये हुआ करता था, और भी कई सारे कन्वेंशंस प्रैक्टिसेस थे। तो जैसे हम देखते हैं लेबर कोड्स को रिसेंटली काफ़ी सारे लेबर लॉज को चार लेबर कोड्स के अंदर मर्ज कर दिया गया है, वैसे ही फ्लैग से रिलेटेड जितने भी प्रावधान थे, प्रोविजंस थे अलग अलग लॉज के अंदर, उसको फ्लैग कोड ऑफ इंडिया में डाल दिया गया है। अब फ्लैग कोड ऑफ इंडिया में नेशनल फ्लैग को प्राइवेट, पब्लिक और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में किस तरीके से डिस्प्ले करना है, क्या स्पेसिफिकेशंस होने चाहिए नेशनल फ्लैग के, और क्या प्रैक्टिसेस सही है और गलत है नेशनल फ्लैग के लिए रिलेटेड, वो सब प्रावधान प्रोविजंस इसके अंदर है। तो फ्लैग कोड ऑफ इंडिया का part one, it tells you about the general description of the flag. General description of the flag कुछ इस तरीके से दोस्तों कि जो आपका फ्लैग है रेक्टेंगुलर होना चाहिए, जो आपका फ्लैग है उसकी length is to breadth ratio three is to two होनी चाहिए। तो यहाँ आप देखते हैं नाइन्टी बाई सिक्सटी।
फिर उसके जो तीन आपके इक्वल स्ट्रिप्स होने चाहिए तिरंगे के, जिसमें सैफरन, वाइट एंड ग्रीन है, और बीच में अशोक चक्र होना चाहिए जिसके भी पर्टिकुलर डायमेंशंस आपके सामने हैं, मतलब इस रेशियो में ये होना चाहिए। डायमेंशंस अलग अलग हो सकते हैं बट रेशियो थ्री is to to ही रहना चाहिए। तो ये इस तरीके से स्पेसिफाई किया गया है पार्ट वन में। पार्ट टू में क्या कहा गया है कि public institutions, private organisations, public institutions का मतलब है पब्लिक का, I mean to say general public को किस तरीके से फ्लैग को डिस्प्ले करना है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन संस्थाओं को कैसे फ्लैग डिस्प्ले करना है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को कैसे फ्लैग डिस्प्ले करना है, उसकी गाइडलाइंस हैं। और तीसरे पार्ट में सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स को कैसे फ्लैग डिस्प्ले करना है उसकी गाइडलाइंस है। ये अलग इसलिए है क्योंकि कई बार जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनको कई और कंट्रीज के साथ कोलैबोरेट करके फ्लैग हॉइस्टिंग करनी होती है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इंडियन फ्लैग किस पोजीशन पे होना चाहिए बाकी फ्लैग्स के मुकाबले, वो सब चीज़ें भी यहाँ पे बताई जाती हैं। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं कुछ ऐसे प्रोविजंस FLAG CODE के जो आपको पता होने चाहिए इन जनरल, और आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ों को FLAG CODE OF INDIA disrespectful मानता है अपने फ्लैग के। तो ऐसे तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी प्राइवेट या पब्लिक बंदा, कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ट्राई कलर को डिस्प्ले कर सकता है, कभी भी डिस्प्ले कर सकता है, किसी भी ओकेजन पे डिस्प्ले कर सकता है। देखिए तीसरे पॉइंट पे पहले आते हैं। पहले ऐसा होता था बिफोर ट्वेंटी जुलाई 2022 ऐसा होता था कि सूर्य अस्त के बाद यानी सनसेट के बाद और सनराइज से पहले फ्लैग को हॉइस्ट करना was not considered correct as per the flag code. लेकिन सरकार ने 20 जुलाई 2022 को ये FLAG CODE OF INDIA में अमेंडमेंट लाया है। अब ये फ्लैग कोड क्योंकि ना तो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है और ना ही ये कोई लॉ है, इसीलिए इसे अगर अमेंड करना है तो आप डायरेक्टली मिनिस्ट्री के ऑर्डर के थ्रू ही इसे अमेंड कर सकते हैं। अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल होता तो इसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट देना पड़ता, और अगर ये कोई कानून होता तो फिर इसमें लॉ को अमेंड करना पड़ता। तो ये FLAG CODE OF INDIA में अमेंडमेंट लाई गई जिसमें कहा गया कि अगर फ्लैग को ओपन में डिस्प्ले किया जा रहा है या किसी बंदे ने अपने घर पे लगाया है इस फ्लैग को, तो उसे पूरा दिन और पूरी रात लगा के रखा जा सकता है जब तक वो बाकी प्रोविजंस ना वायलेट करे, जैसे वो डिस टॉर्न ना हो कहीं से, डिस उल्टा फ्लैग ना लगा दिया हो आपने, रेक्टेंगुलर फ्लैग ना लगा, सॉरी स्क्वायर फ्लैग ना लगा दिया हो, ये सब चीज़ें अगर आप नहीं करते हैं तो फिर आप दिन और रात सारे टाइम फ्लैग को डिस्प्ले कर सकते हैं। ऑल्सो सेकंड पॉइंट अगर देखेंगे, दिसंबर 30 2021 में सरकार ने यह भी अमेंडमेंट लाया था इस फ्लैग कोड में कि it should the flag can be made of machine made polyester, wool, silk, khadi, bunting. पहले क्या होता था, सिर्फ सिल्क, खादी, वूल ये अलाउड होते थे, लेकिन मशीन मेड है वाले जो प्लास्टिक या पॉलिएस्टर के फ्लैग होते थे, वो यहाँ मेंशन नहीं था, उसे मेंशन किया गया दिसंबर 30 2021 के अंदर। तो अब वो फ्लैग्स भी FLAG CODE के हिसाब से अलाउड है। NATIONAL FLAG के बारे में और भी बातें कही गई हैं इस FLAG CODE में जो आपको समझ में होनी चाहिए एक जनरल पब्लिक के तौर पे भी। फॉर एग्जाम्पल, इन्वर्टेड मैनर में फ्लैग को डिस्प्ले कर देना, डैमेज्ड फ्लैग को डिस्प्ले कर देना, फ्लैग को किसी पर्सन को सल्यूट करने के लिए फ्लैग को लोअर डाउन करना। एक होता है flying in half mast. Flying in half mast generally किसी स्टेट डिग्नेटरीज के या किसी फेमस पर्सनालिटी के डेथ पे अगर आप फ्लैग को अपने टॉप पोजीशन से थोड़ा सा नीचे लेके आ जाते हो, हाफ मास्ट कहते हैं उसे, तो वो चीज़ तो ठीक है, लेकिन अगर आपके हाथ में NATIONAL FLAG है और आप किसी बंदे को उससे सल्यूट कर रहे हो, वो अलाउड नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंटली, कोई भी फ्लैग या कोई भी बंटिंग, बंटिंग होता है कि any any kind of decoration, ठीक है, shall not be placed higher than above the flag. मतलब NATIONAL FLAG अगर कहीं पे लगा हुआ है तो उसमें आप कोई उसके ऊपर कोई और पर्टिकुलर डेकोरेशन या कोई और फ्लैग या किसी और तरीके का ध्वज उसके ऊपर नहीं लगा सकते, समझ रहे हैं? तो ये चीज़ें जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट। जैसे इस तरीके की आप कह सकते हो कि these are the things that you can not use to depict the NATIONAL FLAG. For example, अगर मैं बात करता हूँ कि किस तरीके से आप फ्लैग को इस्तेमाल कर सकते हो, तो we'll see that the flag, ये ऐसे आप इस तरीके से भी अगर फ्लैग लगाते हो ना तो वो भी अलाउड नहीं है FLAG CODE के हिसाब से। आप समझे, कई चीज़ें आप इसमें से देख लेते होंगे आसपास की दुनिया में और आप फिर मुझसे कहोगे कि भाई इन सब लोग को जेल में डाल दो, तो उसके पास, उसका मेरे पास जवाब भी है आपके लिए, तो थोड़ी देर आप वीडियो में बने रहें, ठीक है। But according to the code this can not be the way to show the flag. मैंने दिखाया नहीं है क्योंकि है नहीं ना तरीका। तो you can not put India's flag in these triangles and show, और you can not put India's flag in these decorations and show like this. ये भी FLAG CODE के हिसाब से गलत है। साथ ही साथ फ्लैग जो है NATIONAL FLAG, उसे ज़मीन पे रखना, ग्राउंड पे रखना या पानी के अंदर बहा देना नॉट अलाउड, ठीक है। किसी भी तरीके से डैमेज के डैमेज होने के खतरे में उसको डालना नॉट अलाउड, ठीक है। अगेन एक ही मतलब एक ही फ्लैग पोल है, उस पे इंडिया का फ्लैग भी है और उसी पे कोई और फ्लैग भी है, तो नॉट अलाउड, ठीक है। कोई डेस्क है, बंदा आया हुआ है आपके यहाँ स्टेज पे स्पीच देने, ये चीज़ें आपने देखी होंगी होते हुए, इसीलिए मैं कह रहा हूँ। तो FLAG CODE कहता है कि ये आप जो डायस रखते हैं या प्लेटफॉर्म रखते हैं तो वो स्पीकर के प्लेटफॉर्म को पूरी तरीके से तिरंगे से कवर कर लेना नॉट अलाउड, ठीक है। इवन फ्यूनरल्स पे until unless it is a state funeral, जैसा आपको पता होगा कि स्टेट फ्यूनरल जो होता है उस पे भी किसी भी टाइप के कॉफिन को भी आप फ्लैग से रैप करके नहीं रख सकते हैं।
NATIONAL FLAG, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही बेसिक चीज़ जो लोगों को समझनी चाहिए कि NATIONAL FLAG को किसी कॉस्ट्यूम, यूनिफॉर्म या एक्सेसरी का पार्ट नहीं बनाना है। मतलब राष्ट्रीय ध्वज को पूरी तरीके से एक कॉस्ट्यूम बना देना, एक ड्रेस बना देना उसकी और उसको पहनना, ये गलत है। साथ ही साथ any accessory which is worn below the waist of any person, ना ही इसे कुशन पे लगाना है, हैंकरचीफ पे, नैपकिन्स पे, अंडरगारमेंट्स ऑफ कोर्स, और किसी भी ड्रेस मटेरियल पे आप NATIONAL FLAG को एज इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो काफ़ी सेक्रेडनेस अटैच की गई है NATIONAL FLAG के साथ। जिस तरीके से आप कहते हो कि काफ़ी धर्मों में जो धार्मिक गॉड्स एंड गॉडेसेस होते हैं उनको आप इस तरीके से नहीं इस्तेमाल कर सकते, वैसे ही NATIONAL FLAG की तरफ भी आप जा सकते हो, समझ सकते हो। तो ये एक तरह का सिविक रिलीजन है, ठीक है। रॉबर्ट बेला ने इसको नाम दिया था सिविक रिलीजन का। तो सिविक रिलीजन की तरह आपने इसे यहाँ पे देखना है कि NATIONAL FLAG को काफ़ी रिस्पेक्ट देनी, और अगर आप दे रहे हो तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, मतलब इट इज़ नॉट बिकमिंग, मतलब आपके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन भी नहीं लग रही है, ये भी मैं बता दूं क्योंकि आगे आने वाले समय में ये पता लगेगा आगे आने वाली स्लाइड्स में। But if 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 it is an exercise of nation building then, uh, थोड़ी चीज़ों का ध्यान रखना is not a bad thing as well. Aware होना और थोड़ी चीज़ों का ध्यान रखना कोई बुरी बात नहीं है। साथ ही साथ NATIONAL FLAG जो है वो किसी व्हीकल पे भी नहीं फ्लो करना है। Again I am telling you, आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी जो इस कोड के हिसाब से नहीं हो रही। तो president, vice president, prime minister या डिग्नेटरीज जो हैं, इन सभी लोगों की गाड़ियों पे NATIONAL FLAG रखा जा सकता है, पर बाकी लोग इस चीज़ को नहीं इस्तेमाल कर सकते। Also flag should also not be use to cover the sides, back और top of the vehicle. NATIONAL FLAG के ऊपर कोई लिखेगा नहीं, जैसे नोट पे लिख देते हैं आप, वैसे ही कोई राइटिंग नहीं होनी चाहिए उसके ऊपर। और किसी भी तरीके से आप उसको packaging material, wrapping material receive करने के लिए, डिलीवर करने के लिए चीज़ें नहीं रख सकते हैं। अगर मैं बात करूं बाकी कंट्रीज़ के साथ कंपेयर या बाकी फ्लैग्स के साथ जब हम कंपेयर करते हैं, मान लीजिए आपने इंडिया में जी ट्वेंटी की कॉन्फ्रेंस बुलाई है, है ना, और जी ट्वेंटी में उन्नीस देश आने वाले हैं इंडिया के अलावा, तो जब आप फ्लैग्स लगाएंगे तो NATIONAL FLAG को स्ट्रेट लाइन में रखना है बाकी फ्लैग्स के साथ। ऑफ कोर्स कोई और फ्लैग इंडिया से ऊपर हाई लेवल पे नहीं होना चाहिए, और NATIONAL FLAG जो इंडिया का होगा वो एक्सट्रीम राइट पे होगा और बाकी सारी कंट्रीज के अल्फाबेटिकल ऑर्डर में उसके लेफ्ट में लगाए जाएंगे। देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, Flags of other nations will follow in alphabetical order as per English version of the names of the nations. अगर आप नेशनल ट्राई कलर को स्टोर करते हैं तो किसी गलत तरीके से उसको स्टोर नहीं करना है, डैमेज नहीं करना है। और अगर आपका फ्लैग डैमेज हो जाता है तो आप उसको प्राइवेट में डिस्ट्रॉय करें, ऐसा ना करें कि पब्लिक में जाके उसे आग लगा दें, क्योंकि then that will again point out to a problem. Now what I told you was flag code of India and prevention of insult to national honour act के भी कुछ प्रावधान उसके अंदर थे। अब सेक्शन टू क्या कहता है prevention of insult to national honour act का, कि अगर कोई इंडिविजुअल पब्लिक प्लेस के अंदर या जहां पे पब्लिक देख सकती है उसे, ऐसी जगह के अंदर बर्न करता है नेशनल फ्लैग को, डिफेस करता है, डिसफिगर करता है, डिस्ट्रॉय करता है, पैर मार मारता है, किसी भी तरीके का कंटेम्प्ट रखता है उसके अगेंस्ट, तो उसको पनिशमेंट हो सकती है और उसे जेल टर्म भी हो सकती है जो तीन साल तक हो, मैक्सिमम थ्री इयर्स की, या फाइन के साथ हो, ठीक है। So which may extend to three years और विद फाइन और बोथ, ठीक है। तो आपका ये समझने का मतलब है कि इसके लिए अलग से कानून भी है, लेकिन FLAG CODE OF INDIA अपने आप में कानून नहीं है। मतलब FLAG CODE OF INDIA को सुप्रीम कोर्ट यानी कि जुडिशरी ने किस तरीके से इंटरप्रेट किया है हम इसे देखेंगे। 2004 में Naveen Jindal versus Union of India case के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम जानते हैं कि हर कंट्री अपने फ्लैग के ऑनर को बचाने के लिए और उसको नेशनल फ्लैग को कैसे अनफर्ल किया जाए उसके लिए कोड बनाती है, लेकिन ये एक बस रेगुलेटिंग गाइड की तरह काम करता है। It does not mean that the people are not permitted to fly the national flag only out of the fear that they may disrespect it. कहने का ये मतलब है कि ये पनिशमेंट्स के डर से नेशनल फ्लैग आप अनफर्ल नहीं कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको डर लगता है कि मैंने फ्लैग कोड की कोई प्रोविजन नहीं की तो उसको मैं ठीक, उसको तो फिर मुझे जेल हो जाएगी। तो इसका मतलब बोनेफाइड और मालाफाइड के बीच में ये डिफरेंस बताने के लिए कहता है कि अगर तो इंटेंशन है कि आप कंट्री के ऑनर को या नेशनल फ्लैग को डिसरिस्पेक्ट करना चाहते हो तब तो सुप्रीम कोर्ट या जुडिशरी उसके अंदर पहल लेगी, एक्शन लेगी। लेकिन अगर आप बोनाफाइड बंदे हो और आपसे गलती से जेन्युइन मिस्टेक, गलती से मिस्टेक हुई है, तो फिर आपको इस केस के अंदर ज़्यादा स्ट्रिक्टली नहीं देखा जाएगा। So it has to be proved beyond reasonable doubt that the suspect intended to dishonour the national symbol and the burden is upon the prosecution to prove it. मेरे ऊपर नहीं, मतलब जिस जो अक्यूज्ड है उसके ऊपर बर्डन नहीं है, उसके ऊपर बर्डन है जिसने इल्ज़ाम लगाया है। तो ये चीज़ कहने का मतलब है कि जो ये कोड है, ये कोड को आप एनफोर्सेबल कुछ पार्ट्स को करवा सकते हो, और वो भी तभी।
जब ये साबित हो जाए कि आपने गलत इंटेंशन से फ्लैग को डिस्ट्रॉय या म्यूटिलेट किया है। That why because the Supreme Court का पॉइंट ये है कि अगर इस डर से कि मैं NATIONAL FLAG अगर फहराऊंगा तो फिर मुझे जेल हो जाएगी, अगर लोग NATIONAL FLAG नहीं फहराएंगे तो पर्पस डिफीट हो गया ना जिसके लिए आपने कोड बनाया था या जिसके लिए आपने NATIONAL FLAG बनाया था। इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है। और 2020 में भी Gauri Shankar Garg versus and another versus state of MP में भी यही कहा गया कि FLAG CODE लॉ नहीं है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 13(1। 13(1 क्या है? 13(1 is part of fundamental rights, जहां पे जुडिशियल रिव्यू की बात की गई है। वहां उसके हिसाब से गवर्नमेंट की ये गाइडलाइंस हैं या एग्जीक्यूटिव इंस्ट्रक्शन है, तो आप इस इंस्ट्रक्शन को अगर नहीं मानते हैं तो आपको जेल नहीं होगी। लेकिन prevention of insult to national honour act वाला जो सेक्शन 2 है ना, वो तो वैलिड है। मतलब डिसरिस्पेक्ट टू NATIONAL FLAG तो अगर आप करते हो तब तो आपको जेल होगी। लेकिन जैसा मैंने बताया आपको कुछ चीज़ें हैं जो मतलब आपने आपके फ्लैग की जो फॉर एग्जांपल आपका जो फ्लैग है वो आ, किसी यूनिफॉर्म एक्सेसरी में थोड़ा बहुत पार्ट बन गया, अनइंटेंशनली बन गया, ठीक है, तो उसमें आप अगेंस्ट नहीं जाओगे। फॉर एग्जांपल एक बार ऐसा हुआ, कई बार ऐसा केस आते हैं जुडिशरी के पास कि भाई हाँ जी तिरंगे वाला केक था, उसने काट दिया और खा लिया। अब उस बंदे का इंटेंशन तिरंगे को डिसरिस्पेक्ट करना नहीं था, लेकिन उसने किया according to FLAG CODE OF INDIA। पर वो आप उस चीज़ को केस बाय केस बेसिस पे देखोगे, जुडिशरी भी ऐसा ही कहती है। फॉर एग्जांपल स्पोर्ट्स में भी कई बार हुआ है कि स्पोर्ट्स पर्सन जो होते हैं वो फ्लैग को जो है कभी-कभी सही तरीके से नहीं ट्रीट कर पाते हैं, तो उनकी बोनाफाइड मिस्टेक होती है, मलफाइड मिस्टेक नहीं होती है डिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट करना फ्लैग को, वो चीज़ जुडिशरी देखती है। तो ये था FLAG CODE के बारे में। अगर आप चाहते हैं कि आपको किसी एक पर्टिकुलर कोर्स के अंदर या किसी दो या तीन सब्जेक्ट्स के अंदर आपको गाइडेंस चाहिए, बाकी सब्जेक्ट्स आपके क्लियर हैं, सही है, तो इट कैन बी देयर। तो आप अपना बंडल बना सकते हैं, यहाँ 10 में से कोई भी सब्जेक्ट्स का कॉम्बिनेशन बना के बंडल कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, जिसमें आप प्रीलिम्स और मेंस का content, daily quizzes, updated content और साथ ही साथ मंथली करंट अफेयर्स आपको इसमें मिलने वाले हैं। तो ज़रूर इन्हें एनरोल करने के लिए आप हमारी साइट को विजिट कर सकते हैं। थैंक यू, जय हिंद और हैप्पी इंडिपेंडेंस डे।